ओम शांति। आज 28 अक्टूबर 2022 है और आज बाबा ने मुरली में हमें बताया, जैसे कि हम बाबा की महिमा भी गाते आए हैं कि सबकी मनोकामना पूर्ण करने वाले, भक्तों को भक्ति का फल देने वाले हैं भगवान। तो सबकी मनोकामना पूर्ण बाबा कैसे करते हैं, वो बाबा ने हमें संगम पर आकर बताया है कि भक्ति मार्ग में तो बाबा अकेले ही करते हैं, लेकिन इस समय बाबा हम सब बच्चों को साथ में रख करके सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और हमसे करवाते हैं। इसी संदर्भ में आइए जानते हैं हम आज के बाबा के Avyakt Ishare. अभी आत्माओं की क्यू आपके सामने आएगी। हे मुक्तिदाता मुक्ति दो, क्योंकि मुक्तिदाता के डायरेक्ट बच्चे हो, अधिकारी बच्चे हो। क्यों तैयार है, लेकिन क्यों शब्द की कमजोरी का दरवाज़ा बंद है, इसलिए समस्याओं का दरवाज़ा क्यों शब्द को समाप्त करो। ये संगम युग आधार है हमारे आने वाले 20 जन्मों के जीवन मुक्ति का, और यही संगम युग आधार है। उसके बाद द्वापर और कलयुग की हमारी भक्तों की क्यू यानी कि भक्तों की तैयारी का। जहाँ एक ओर हम अपनी प्रजा बना करके ऊंच राज्य पद प्राप्त कर रहे हैं, तो वहीं हम भक्तों को भी उनकी भक्ति का फल दिला करके भक्त तैयार कर रहे हैं या उनके इष्ट देव देवी बन रहे हैं। तो आज बाबा ने कहा कि अंतिम सीन कैसा होगा। जिसको राज्य में आना है वो तो अभी बाबा से वर्षा लेकर के अपना पुरुषार्थ करके जो लेना है वो ले लेगा, लेकिन जो राज्य में नहीं आएंगे उनकी क्यू अंत में लगने वाली है। और उस समय पर इतना समय नहीं होगा कि हम उन आत्माओं को शक्ति दे करके उनसे पुरुषार्थ करवाएं। उस समय हमारे जमा किए हुए प्राप्ति के स्टॉक से ही हमें उन्हें अंजलि दे करके उनको संतुष्ट करना है, ताकि वो आत्माएं बाबा से संतुष्ट होकर के वापस घर लौटने के लिए तैयार हो सके। ये है मास्टर मुक्तिदाता का कर्तव्य। उस समय उनकी बुद्धि को अप्राप्ति से मुक्त कराना, उस समय उनकी बुद्धि को उल्हाने से मुक्त कराना, उस समय उनकी बुद्धि को पुराने दुख की दुनिया से मुक्त कराना, ये एक सेकंड का काम है। और इस एक सेकंड के लिए हमारे अंदर वर्षों का बहुकाल का अभ्यास होना चाहिए। इस अभ्यास के अंदर जो रुकावट पड़ती है वो है क्यों।
तो बाबा ने कहा कि क्यों, क्या, इन प्रश्नों में आकर के कहीं ना कहीं हम अपनी स्पीड में ब्रेक लगा देते हैं। इन प्रश्नों से पार जाएंगे। हर क्यों का उत्तर बाबा ने दिया है। ऐसा क्यों हुआ, ड्रामा में है। ऐसा क्यों, हमारे कर्मों का हिसाब किताब है। तो जब हम पूरा पूरा ज्ञान को धारण करके त्रिकालदर्शी बन के आगे करते जाएंगे, प्रश्नों में नहीं लेकिन निवारण की तरफ ध्यान देते हुए संपन्न बनते जाएंगे, तो इन क्यों का दरवाज़ा ख़त्म हो जाएगा और फिर वो आत्माओं की क्यों हमारे पास आकर के हमसे अंजलि लेकर के मुक्ति को प्राप्त कर सकेगी। तभी हम उनके इष्ट देव और देवी बन पाएंगे। ओम शांति।